नमस्कार दोस्तों, Market की बात करते हैं। Power grid corporation of India limited की बात करते हैं दोस्तों। Q1 FY23 के नंबर्स आने थे, नतीजे आने थे, रिजल्ट आना था पहली तिमाही के फर्स्ट क्वार्टर का 8 अगस्त 2022 को। तो अपडेट आ गया है कंपनी की तरफ से। टोटल इनकम में कितनी ग्रोथ है, मुनाफे में कितनी ग्रोथ आई है, प्रॉफिट कितना आया है Q1 FY23 में और अर्निंग पर शेयर क्या रहा है उसकी बात करते हैं। स्टॉक प्राइस 221 में है 8 अगस्त 2022 को। नतीजों की बात कर लेते हैं और पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन लिमिटेड के ये नंबर्स हैं Q1 FY23 के। स्टैंड लोन फाइनेंशियल रिजल्ट है, करोड़ में नंबर्स हैं। और रेवेन्यू की बात कर लेते हैं सीधे से 30/6/2022 के क्वार्टर में 10,446 करोड़ का रेवेन्यू है और Q4 में था 10,222 करोड़ का, एक साल पहले 9,778 करोड़ का था। तो रेवेन्यू बढ़ा है इस क्वार्टर में। अदर इनकम को प्लस करके टोटल इनकम की बात कर लेते हैं, 11,016 करोड़ का टोटल इनकम है और Q4 में था 10,941 करोड़ का और एक साल पहले 10,285 करोड़। तो टोटल इनकम बढ़कर आया है, सालाना भी बढ़ा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब भी बढ़ा है दोस्तों। तो टोटल इनकम बढ़कर आया। अब एक्सपेंसेस की बात कर लेते हैं और उसी के अनुसार प्रॉफिट आ जाएगा। और एक्सपेंसेस का कॉलम ये है। टोटल एक्सपेंसेस देखते हैं तो 6,828 करोड़ का है, 6,828 करोड़ का खर्चा किया है, एक्सपेंसेस है Q1 FY23 में Powergrid का। और टोटल इनकम है 11,016 करोड़। तो कंपनी को प्रॉफिट है, कंपनी को प्रॉफिट है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं तो 4,188 करोड़ का है, 4,188 करोड़ का प्रॉफिट बिफोर टैक्स है। और प्रॉफिट फॉर the period की बात करते हैं तो 3,765 करोड़ का प्रॉफिट है और Q4 में 4,320 करोड़ का प्रॉफिट था, एक साल पहले 6,085 करोड़ का प्रॉफिट, एक साल पहले 6,085 करोड़ का प्रॉफिट था। तो प्रॉफिट में कमी पेशी आई है दोस्तों। प्रॉफिट आया है कंपनी को 3,765 करोड़ का प्रॉफिट है, बट ये कि Q4 के हिसाब से भी कम है, साल दर साल के हिसाब से भी कम प्रॉफिट आया है और ये काफ़ी कम है। अर्निंग पर शेयर की बात करते हैं, EPS की बात करते हैं तो 5.40 का है, Q4 में 6.20 का था, एक साल पहले 8.72 का था। Q1 FY23 के जो नतीजे पेश किए हैं power grid corporation of India limited ने, टोटल इनकम बढ़कर आया है, बट ये कि प्रॉफिट कम है, मुनाफा कम आया है। अब दोस्तों शेयर प्राइस के अनुसार बात करते हैं। Power grid corporation of India limited का ये चार्ट लगा हुआ है, एक साल का चार्ट है। 221 में स्टॉक प्राइस है 8 अगस्त 2022 को। स्टॉक में एक तेज़ी आई है, ऊपर की तरफ स्टॉक आया। अब जिस तरह के नतीजे आए हैं, मुनाफे में कमी आई है, तो गिरावट हो सकती है। अगर स्टॉक नीचे की तरफ 213 रुपया 95 पैसे के नीचे अगर क्लोजिंग देता है तो स्टॉक फिर हमें फिर से 207 रुपया 90 पैसे तक आता हुआ दिखेगा। और पिछले 3-4 महीने का जो सपोर्ट इसका बना हुआ है, देखिए मार्च के महीने में ये 204 रुपये के आसपास, जुलाई के महीने में 206 के आसपास आया था। तो 200 का एक सपोर्ट इसको बना हुआ है पिछले 4-5 महीने के अंदर, और 191 और 200 के आसपास से बाउंस बैक हो रहा है स्टॉक और एक रेंज में ये फंसा हुआ है। ऊपर की तरफ 248 का हाई बनाया इसने, और देखिए जो पिछले कुछ समय से जो ट्रेड कर रहा है ऊपर की तरफ 232 रुपये 90 पैसा और नीचे की तरफ का जो लो है 206, तो 20-25 रुपये के बीच घूम रहा है दोस्तों। और जो नतीजे हम लोगों ने देखे तो थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है, उसका असर पड़ सकता है। 213 और 207 के आसपास तक आता हुआ दिखेगा। तो जो ट्रेडिंग करते हैं, जो कुछ समय के लिए शेयर को लेते हैं, तो स्टॉप लॉस ज़रूर होना चाहिए। निवेश किया है तो 200 के स्टॉप लॉस के साथ बने रहना चाहिए इसमें। फिलहाल इस क्वार्टर में भी एक रेंज में रहना चाहिए। डिविडेंड अच्छा मिलता है कंपनी के द्वारा, और एक साल के चार्ट के अनुसार देखते हैं तो पिछले साल 176 में था और स्टॉक में जब जब गिरावट हो रही थी बाउंस बैक हो रहा था दोस्तों। तो एक डिविडेंड वाला स्टॉक है, पोर्टफोलियो में अगर रखा है तो स्टॉक आने वाले समय में ऊपर की तरफ भी दिखेगा, नतीजों का थोड़ा बहुत असर पड़ सकता है। तो ये एक साल के चार्ट के अनुसार विश्लेषण है, एनालिसिस है, और Q1 FY23 के जो नतीजे आए थे उसका अपडेट है। Power grid corporation of India limited का ये लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों। यूट्यूब चैनल DhirajSingh के स्टॉक्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।